ज्योतिष एक विज्ञान है और इसे गहराई से समझा जाए तो जीवन में बदलाव संभव है। तो आइए मैं करूंगी आपकी हर समस्या का समाधान। नमस्कार, सुस्वागतम, welcome. मैं nidhi shrimali आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज विवाह पंचमी का दिन है। विवाह पंचमी का त्यौहार माक्षीस माह के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को मनाया जाता है। इस दिन भगवान राम और माता सीता का विवाह हुआ था, इसीलिए इस दिन उनकी सालगिरह के रूप में मनाया जाता है। मान्यता है कि इस दिन पति पत्नी मिलकर भगवान राम और माता सीता की पूजा आराधना करें तो उनका दाम्पत्य जीवन खुशहाल रहता है। वैवाहिक जीवन में कभी कोई भी अड़चन नहीं आती। विवाह पंचमी के दिन माता सीता और भगवान राम की विधि विधान से पूजा आराधना करने से विवाह से संबंधित सारी बाधाएं दूर हो जाती है। अनेक धर्म ग्रंथों के अनुसार विवाह पंचमी के दिन न केवल भगवान राम और माता सीता का विवाह हुआ था, बल्कि इस दिन गोस्वामी तुलसीदास जी ने अवधि रामायण का संस्करण पूरा भी किया था, इसीलिए ये दिन उस हिसाब से भी विशेष रहने वाला है। तो विवाह पंचमी की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। आज के दिन भगवान राम और माता सीता की विधि विधान से पूजा अर्चना जरूर करें। बढ़ते हैं आगे और जान लेते हैं आज का यानी 17 दिसंबर रविवार का दैनिक राशिफल। सबसे पहले बात करते हैं पंचांग की। तो माक्षीस माह के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि आज है, जो कि साय पाँच बजकर तैंतीस मिनट तक रहेगी। उसके बाद षष्ठी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। घनिष्ठा नक्षत्र भी आज के दिन आ रहा है, जो कि अर्धरात्रि दो बजकर चौपन मिनट तक रहेगा। उसके बाद शतभिषा नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। चंद्रमा आज मकर राशि में दोपहर तीन बजकर पैंतालीस मिनट पर मकर से कुंभ राशि में गोचर भ्रमण करेंगे। मातंग योग आज के दिन बन रहा है। शुभ समय जिसे हम गुलिक काल के नाम से जानते हैं, उसका टाइम पीरियड दोपहर तीन बजे से लेकर चार बजकर तीस मिनट तक रहेगा। वहीं राहु काल का समय दोपहर चार बज के तीस मिनट से साढ़े छह बजे तक रहेगा। दिशाशूल आज पश्चिम दिशा में रहेगा। यदि इस दिशा में यात्रा करना आवश्यक हो तो घी खाकर आप इस दिशा में यात्रा कर सकते हैं। विवाह पंचमी का दिन है, इसलिए आज मैं आपको विवाह पंचमी के दिन किए जाने वाले कुछ विशेष उपायों के बारे में बताऊंगी, तो मेरे साथ वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। शुरुआत करते हैं प्रथम राशि यानी मेष राशि से। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दसवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन आपको कोई भी कार्य जल्दबाजी में करने से बचना चाहिए। काम में थोड़ा सा डिस्ट्रैक्शन जरूर रहेगा, पर अगर आप अपने फोकस को बनाए रखेंगे तो बड़ी सफलता भी आज के दिन आपको हाथ लगेगी। भाग्य आपका साथ देगा। भाग्य के भरोसे अगर आपने जो भी काम किए हैं, लक फैक्टर के संबंधित कोई भी कार्य किए हैं, तो उसमें सफलता निश्चित है। मेष राशि के जातक इस दिन भगवान राम और माता सीता की पूजा आराधना के साथ उनके सामने धूप दीप जलाए और हर दिन ओम नमो नारायणाय मंत्र का 21 बार जाप जरूर करें। आपका शुभ रंग रहेगा भूरा, शुभ अंक रहेगा चार। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं वृषभ राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन नवम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है। आपके कार्य सुगमता से पूर्ण होते हुए दिखाई देंगे। कार्यों में आ रही दिक्कतें और परेशानियां भी समाप्त होती हुई दिखाई देगी। आज के दिन धर्म कर्म के कार्यों में आपकी रुचि बढ़ेगी। घर में मेहमान आ सकते हैं, जिससे घर का वातावरण बहुत ही हेल्दी होता हुआ दिखाई देगा। वृषभ राशि के जातक श्री राम जय राम जय जय राम का नाम 21 बार इस मंत्र का जाप करें। श्री राम और माता को फल का भोग जरूर लगाएं। विवाह पंचमी के दिन आज के दिन आपको उपवास जरूर करना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा ग्रे, शुभ अंक रहेगा दो। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं मिथुन राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन अष्टम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। ओवर थिंकिंग आपके लिए नुकसानदायक साबित हो सकती है। ससुराल वालों से किसी बात को लेकर बहस हो सकती है, इसलिए इस बहस से बचना ही आपके लिए बेहतर रहेगा। आज के दिन कंसंट्रेशन से अपने कार्यों को करें। घर से दूर रहकर यात्राएं करनी पड़ सकती है, पर यात्रा में अपने सामान का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना होगा। विवाह पंचमी के दिन मिथुन राशि वाले उपवास रखें और जानकी जी और भगवान श्री राम की उपासना करें। साथ ही उन्हें फूल अर्पित करें और इस दिन हवन का भी आयोजन करें। आपका शुभ रंग रहेगा नीला, शुभ अंक रहेगा दो। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं कर्क राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन सप्तम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन दाम्पत्य जीवन को और अधिक खुशनुमा बनाता हुआ दिखाई देगा। लव रिलेशनशिप वालों के लिए आज का दिन एक दूसरे के साथ बिताने का है। पूरा दिन आप अपने लव मेट के साथ बिता के उनकी हर शिकायत को दूर करेंगे, अपने बीच की बॉन्डिंग को और अधिक बेहतर करेंगे। या व्यापार से संबंधित कुछ विशेष योजनाओं की प्लानिंग करते हुए आज आप दिखाई देंगे। श्री राम और माता सीता का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए कर्क राशि के जातक आज के दिन ओम श्री राम का जाप 21 बार करें और माता का आशीर्वाद जरूर लें। इस दिन उपवास रखने से विशेष लाभ प्राप्त होगा। आपका शुभ रंग रहेगा काला, शुभ अंक रहेगा चार। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं सिंह राशि का हाल।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन छठे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपके लिए इतना अच्छा नहीं है। मानसिक चिंताएं, स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं आज के दिन आपको घेरे रख सकती है। वहीं आज आपके प्रतिद्वंदी आपके खिलाफ आपके परिवार के भी कान भर सकते हैं, तो ऐसे लोगों से भी थोड़ा सा सावधान होकर चलना होगा। गलत मित्रों की संगति से बचें और आज के दिन ऐसा कोई भी कार्य न करें जिससे आपके पारिवारिक सदस्यों का मन आहत हो। सिंह राशि के जातक इस दिन भगवान श्री राम और माता सीता के साथ माँ दुर्गा की पूजा आराधना करें, साथ ही सूर्य देव और शुक्र देव की भी पूजा आराधना करें। आपका शुभ रंग रहेगा ग्रे, शुभ अंक रहेगा छह। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं कन्या राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन पांचवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपके करियर को लेकर बहुत अच्छा रहने वाला है। करियर से संबंधित शुभ समाचार प्राप्त होंगे। संतान भी आपको प्रसन्न चित्त करने का प्रयास करेगी। संतान के प्रति आप प्राउड फील करते हुए दिखाई देंगे। कलाकारों के लिए आज का दिन विशेष उपलब्धि से भरा रहेगा। कन्या राशि के जातक इस दिन हवन का आयोजन करें और रामायण का पाठ अवश्य करें। इसके साथ ही ओम जय राम का जाप करें। आपका शुभ रंग रहेगा नारंगी, शुभ अंक रहेगा तीन। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं तुला राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन चौथे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आर्थिक समस्याएं आज के दिन बढ़ सकती है, इसलिए अपने आर्थिक पक्ष को देखकर ही अपने भविष्य से संबंधित आपको प्लानिंग करनी चाहिए। माँ के साथ आपकी ट्यूनिंग और अधिक बेहतर होती हुई दिखाई देगी। काम द्रुत गति से संपन्न होंगे। करियर में आ रही बाधाएं भी दूर हो जाएगी और विवाह संबंधी न्योते आज के दिन आपको प्राप्त होंगे। विवाह पंचमी के दिन पति पत्नी साथ मिलकर रामचरित मानस में वर्णित राम सीता प्रसंग का पाठ करें। मान्यता है इससे शादीशुदा जीवन में मिठास घुल जाती है। आपका शुभ रंग रहेगा स्लेटी, शुभ अंक रहेगा तीन। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं वृश्चिक राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन तीसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपके बल और पराक्रम को बढ़ाएगा। भाई बहनों के साथ आपकी ट्यूनिंग और अधिक बेहतर होगी। राजनीति से संबंधित शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी। आज के दिन अचानक धन लाभ के योग भी बनेंगे। वृश्चिक राशि के जातक विवाह पंचमी के दिन माता सीता और माता पार्वती की पूजा आराधना करें और ओम जय राम सीता सीता राम का जाप जरूर करें। आपका शुभ रंग रहेगा मजेंटा, शुभ अंक रहेगा छह। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं धनु राशि का हाल।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दूसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज के दिन वर्क प्लेस पर आपको कोई बड़ी उपलब्धि मिल सकती है। आज के दिन आपको कुटुंब में मान सम्मान प्राप्त होगा। सामाजिक कार्यक्रमों में परिवार के साथ आप हिस्सा लेते हुए दिखाई देंगे। आज के दिन कोई विशेष कार्य में आपको चीफ गेस्ट बनाकर भी बुलाया जा सकता है। विवाह पंचमी के दिन धनु राशि के जातक अपनी माता का आशीर्वाद जरूर लें और उपवास रखें। इस दिन राम कथा का पाठ करने से भी विशेष लाभ प्राप्त होगा। आपका शुभ रंग रहेगा केसरिया, शुभ अंक रहेगा एक। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं मकर राशि का हाल। आपकी खुद की राशि में आज के दिन चंद्रमा गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन कोई भी कार्य जल्दबाजी में करने से बचें। आज के दिन आपकी पर्सनैलिटी बहुत ही पावरफुल रहेगी। आपके कार्यों में आ रही बाधाएं भी दूर होती हुई दिखाई देगी। आपका विजन क्लियर होगा, सेल्फ कॉन्फिडेंस इंक्रीज होता हुआ दिखाई देगा। मकर राशि के जातक विवाह पंचमी के दिन किसी जरूरतमंद व्यक्ति की सहायता करें। पूजा के दौरान राम राम सीता राम का उच्चारण करें। इस दिन भगवान श्री राम और माता सीता की पूजा आराधना जरूर करें। आपका शुभ रंग रहेगा भूरा, शुभ अंक रहेगा दो। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं कुंभ राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन बारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज का दिन खर्च की स्थितियों को बढ़ा सकता है। अपने खर्चों को थोड़ा सा नियंत्रित करके अपने जीवन में आगे बढ़ने का प्रयास करें। परिवार की इमोशनल बॉन्डिंग आपके साथ बनी रहेगी। आज के दिन परिवार में मांगलिक कार्यक्रमों की रूपरेखा रखी जाएगी और कुटुंब से शुभ समाचार मिलेंगे। विवाह पंचमी के दिन कुंभ राशि के जातक भी सामर्थ्य के अनुसार दान धर्म करें और राम राम सीता राम का उच्चारण 21 बार जरूर करें। सुंदरकांड का पाठ करने से भी विशेष लाभ प्राप्त होगा। आपका शुभ रंग रहेगा गुलाबी, शुभ अंक रहेगा एक। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं मीन राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन ग्यारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन अचानक धन लाभ की परिस्थितियां आपको अपने जीवन में देखने को मिलेगी। यदि आपने किसी को उधार दे रखा है तो व्यक्ति आपका उधार चुका कर जाएगा। थोड़ा सा परिवार के साथ मतभेद हो सकते हैं, खासकर ददियाल पक्ष के साथ बातचीत करते समय सावधानी रखें। आज के दिन पिता से पूरा और मॉरली सपोर्ट मिलेगा। मीन राशि के जातक विवाह पंचमी के दिन उपवास रखें और राम कथा का पाठ करें। आपका शुभ रंग रहेगा भूरा, शुभ अंक रहेगा तीन। तो ये था 17 दिसंबर रविवार का दैनिक राशिफल। अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्णा।
गुरुमा nidhi shrimali एक प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य हैं। उनके जोधपुर स्थित ज्योतिष संस्थान में महामृत्युंजय, काल सर्प दोष, मां बगलामुखी, विवाह बाधा निवारण पूजा एवं अन्य सभी प्रकार की पूजाएं संस्थान के विद्वान पंडितों द्वारा पूर्ण विधि विधान एवं शास्त्रोक्त रीति से संपन्न करवाई जाती है। अतः आज ही अपनी पूजा बुक करवाने हेतु इन नंबरों पर संपर्क करें: 8955658362।